नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr. R.M Mehra है और आज हम लोग चित्रों के बारे में यानी Paintings के बारे में बात करेंगे। इंडियन आर्किटेक्चर, मुझे ऐसा लगता है जो हमारा Vedic Architecture है वो अपने आप में सबसे रिच है जब हम Paintings या फिर स्कल्पचर की बात करते हैं, शिल्प की बात करते हैं। मंदिरों में और जितनी जितनी पुरानी बिल्डिंग्स में अगर आप देखेंगे तो दीवार पे इतना काम देखेंगे और ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड काम है। कॉलम्स पे जिनको हम लोग स्तंभ कहते हैं, तो ये क्यों किया जाता था? एक ऑब्जेक्टिव था इन सब के पीछे, वो था मोटिवेशन। इनोवेशन भी था कि हर बार कुछ नया सोचा जाए और अब जो लोगों को प्रेरित करना चाहते हो करने के लिए, जो कराना चाहते हो वही चीजें सामने बना देते हो शिल्प के द्वारा। आज के टाइम में शिल्प थोड़ा सा कम है, मंदिरों में हमें नजर आता है, लेकिन घरों के अंदर उतना प्रेवलेंटली, उतना कॉमनली नहीं दिखता। जब भी हम कभी भी किसी भी कमरे के अंदर Paintings लेकर आएं, चूज करें कहीं पर भी लगाने में, तो कोशिश करें कि ये देखें कि कहाँ पर हमें Paintings चाहिए। पर जेनरिकली कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि जो नेगेटिव फीलिंग देती हैं, नेगेटिव मैसेज देती हैं, नेगेटिव कोई भी थीम, कंसेप्ट, बैकग्राउंड, कोई भी चीज़ नेगेटिव दिखती है तो उसे अवॉइड करना है। अब नेगेटिव किसे माने? लड़ाई झगड़ा हो रहा हो, कोई भी सफरिंग्स, कोई भी तकलीफें कोई झेल रहा हो, कोई पेन से गुजर रहा हो, किसी भी तरीके की मानसिक शारीरिक पीड़ा हो, कुछ भी इस तरीके का हो, वो नेगेटिव है। कोई भी, अगर हम ह्यूमन की बात करते हैं तो एक बंदा बड़ा प्रॉस्परस दिख रहा है, अच्छे कपड़े पहने हुए है, गुड इंडिकेशन, प्रॉस्पेरिटी का इंडिकेशन। तब कि सामने दूसरा बंदा है जो दरिद्रता को इंडिकेट कर रहा है, नेगेटिव इंडिकेशन। तो इसी तरीके से Paintings को पॉजिटिव एंड नेगेटिव में डिफाइन किया जा सकता है। जो बर्ड्स जिनको हम पॉजिटिविटी से लिंक करते हैं, प्रेम से, लव से लिंक करते हैं, उनसे इस तरह से पॉजिटिव नेगेटिव में डिवाइड करके सेग्रीगेट कर सकते हैं। दूसरा चीज, जब भी आप पेंटिंग सेलेक्ट करें ये देखें कि आपकी जिंदगी में कम क्या है, क्या चाहिए। अगर प्यार की बात कर रहे हैं तो ऐसी बर्ड्स और ऐसी इंडिकेशंस हैं जैसे लव बर्ड्स हैं, स्वैन्स हैं, मैंडेरियन डक्स हैं, तो उनकी इमेज होती है डुअलिटी में, दोनों साथ में हैं, तो वो लगाई जा सकती हैं। हाथी का जोड़ा हो गया या डक्स का पैर हो गया, लगाया जा सकता है। या फिर अगर हम कंसंट्रेशन की तरफ देख रहे हैं या होप की तरफ देख रहे हैं तो हम सनराइज की पेंटिंग लगा सकते हैं। ब्यूटी की तरफ देख रहे हैं तो तितलियों की लगा सकते हैं, फ्लावर्स की लगा सकते हैं। तो एक, एक बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट बात ये समझ रहे हैं कि देखना है कि क्या चीज कम है, तो प्रकृति से उन्हीं में से कुछ ना कोई इंडिकेशन हम लेकर अपने पास आ सकते हैं। एक चीज और, जब आप कभी भी कोई चित्र खरीदें तो देखें कि उसके अंदर डोमिनेंट Colours क्या हैं, बहुत डार्कनेस तो नहीं है कि लाइफ की विजिबिलिटी कम हो गई हो।
फिर ये कोशिश करें जानने समझने की कि फर्स्ट ऑब्जेक्ट जो है, जो सबसे पहले चीज दिख रही है, वो कोई नेगेटिव इंडिकेशंस, नेगेटिव मूड में, नेगेटिव टेम्परामेंट में नहीं हो। फिर सेकंड ऑब्जेक्ट स्काई में कोई ऐसा तो नहीं लग रहा कि कोई भंवर में फंसा हुआ है। तो जेनरिक जेनरिक पॉइंट्स के ऊपर हम लोग सिलेक्शन करते हैं जब भी हम कोई चीज चूज करते हैं। लेकिन हाँ, मैं एक बात जरूर कहूंगा कि हम लोग जैसे साउथ वेस्ट की तरफ पीठ के पीछे पहाड़ की पेंटिंग प्रेफर करते हैं, ईस्ट में सनफ्लावर की करते हैं, तो ये जेनरिक है, या नॉर्थ ईस्ट में वाटर की करते हैं। पर जब बेडरूम की बात आए तो आप कोशिश करें कि आप कुछ भी लगाएं, लेकिन किसी भी चीज के साथ अपनी जरूर लगाएं। यानी अगर मैरिड कपल का बेडरूम है तो हस्बैंड वाइफ की फोटोग्राफ हो, एक हैप्पियर टाइम्स में साथ में हो। नॉर्मली लोग अपने आप को देखना पसंद करते हैं एक हैप्पी मूड में, एक हैप्पी टाइम में, एक गुड मेमोरी जिसका पीछे हो। तो कोशिश करें कि आप अपनी फोटोग्राफ लगाएं, परिवार की फोटोग्राफ लिविंग रूम में लगाएं कि सब लोग साथ हों, प्यार कर रहे हैं एक दूसरे को। तो जब भी हम बैठे तो बड़ी पॉजिटिव फीलिंग्स आए, कुछ मोटिवेशन हो जो उस समय भी ऑब्जेक्टिव था, क्या प्रेरित कर रहे हैं करने के लिए। तो चित्रों का जो ऑब्जेक्टिव है वो पूरा तभी होगा जब हम बहुत ध्यान के साथ सिलेक्शन करें, केयरफुली लेकर आएं, सही जगह पर लगाएं और उन्हें देखें।